सो yes, ये है OnePlus 6 2018 का OnePlus का फ्लैगशिप फ़ोन और ये मुझे लगता है कि OnePlus की तरफ से आने वाला उनका बेस्ट फ़ोन है। तो इसी के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में और मैं आपको बताऊंगा कि ये जो फ़ोन लॉन्च हुआ था तो इसमें कौन कौन से नए नए फीचर्स आए थे और जो फीचर्स आए थे क्या वो 2022 में भी अच्छे से स्टैंड करते हैं या फिर नहीं। तो अभी शायद ये आप लोग रहा हो कि मैं इतने पुराने फ़ोन का रिव्यू आज क्यों बना रहा हूँ। तो ये मैं वीडियो बना रहा हूँ techwiser के लिए, क्योंकि उन्होंने एक कंपटीशन अरेंज किया, क्रिएटर कंपटीशन ट्विटर पे, और उन्होंने ये कहा कि आपको अपने Daily Driver का एक रिव्यू बनाना है। और क्योंकि ये मेरा Daily Driver है ये OnePlus 6 2018 से, तो इसी के बारे में आज हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इस फ़ोन के बॉक्स में आपको क्या क्या देने को मिलता है। तब तक इस फ़ोन के सारे स्पेसिफिकेशन को आप स्क्रीन पे पढ़ सकते हो। सबसे पहले आपको मिल जाता है एक सिम इजेक्टर टूल, साथ ही आपको मिल जाता है एक ट्वेंटी वोल्ट का फास्ट चार्जिंग ब्रिक, एक टाइप सी केबल जो कि फ़ोन को ऑलमोस्ट वन आवर ट्वेंटी मिनट्स में फुल चार्ज कर देता है एक फास्ट चार्जिंग के स्पीड के साथ में। और अगर हम बात करें इस फ़ोन के बैक की, तो इस फ़ोन के बैक में आपको डुअल कैमरा सेटअप देने को मिलता है, जिसमें से एक है सिक्सटीन मेगापिक्सल का मेन कैमरा और दूसरा है ट्वेंटी मेगापिक्सल का बोके कैमरा। साथ ही आपको मिल जाता है एक, अ, रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर, dual LED flash, और जो इसका बैक है वो ग्लास का है। अगर हम बात करें फ्रंट कैमरा की, तो फ्रंट कैमरा आपको मिल जाता है ट्वेंटी मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा देने को मिल जाता है इसी फ़ोन में। साथ ही आपको इस फोन में मिल जाता है three point five M headphone jack, जो कि ट्वेंटी एटीन में बहुत सारे फ़ोन्स में मिलता था, लेकिन अब क्या हुआ कि सारे फ़ोन्स में से हमने हटा दिया है, लेकिन ये बेस्ट फीचर था अगर हम बात करें ट्वेंटी एटीन के फ़ोन्स की। मुझे सबसे अच्छी बात इस फ़ोन की ये लगी कि इसका जो रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है बिल्कुल सही पोजीशन पे, यानी कि जब अपने फ़ोन को नॉर्मली पकड़ते हो तो आपका जो फोर फिंगर है बिल्कुल सही जगह पे जाकर रेस्ट करता है फिंगरप्रिंट स्कैनर के पोजीशन पे ही। तो जो कि कोविड के टाइम में मुझे बहुत ही काम आया, क्योंकि मैंने अपने फेस पे मास्क लगा रखता है most of the time. Next इस फ़ोन का जो फ़ोन फैक्टर है बहुत ही पतला है और बहुत ही कॉम्पैक्ट है, यानी कि आप इसे वन हैंड यूज अच्छे खासा कर सकते हो अगर आपके हाथ थोड़े बड़े हैं, लेकिन अगर आपके हाथ थोड़े भी छोटे हैं तो आप इसे वन हैंड यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें एक नॉच डिस्प्ले आपको मिलता है जिसके लिए आपको रीच करने के लिए दिक्कत होती है। और अगर हम बात करें इस फ़ोन के स्पीकर की, तो आप यहाँ पे सुन सकते हो इसका सैंपल।
ਛੱਡ ਗੁੱਸਾ ਹੁਣ ਜਾਣ ਦੇ, ਕਿਉਂ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਭਰੀਆਂ ਆਈਆਂ ਨੀ, ਕਿਉਂ ਗਲ ਚੋਂ ਲਾਉਣ ਨੂੰ ਫਿਰਦੀ ਏਂ ਜੋ ਹੱਥੀਂ ਗਾਨੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਨੀ। ਛੱਡ ਗੁੱਸਾ ਹੁਣ ਜਾਣ ਦੇ, ਕਿਉਂ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਭਰੀਆਂ ਆਈਆਂ ਨੀ।
तो चलिए नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इस फ़ोन के डिस्प्ले के बारे में। तो इस फ़ोन में आपको मिल जाता है सिक्स पॉइंट टू एट इंचेस का ऑप्टिक एमोलेड सिक्सटी हर्ट्ज वाला डिस्प्ले, क्योंकि ये सिक्सटी हर्ट्ज इसलिए है क्योंकि ट्वेंटी एटीन में लॉन्च हुआ था और उस टाइम पे सिक्सटी हर्ट्ज नॉर्मल थे, क्योंकि सारे फ़ोन्स में आपको सिक्सटी हर्ट्ज देखने को मिलता था। अभी जो है वो नाइन्टी हर्ट्ज और वन ट्वेंटी हर्ट्ज में लोग शिफ्ट हो गए हैं, लेकिन तब सिक्सटी हर्ट्ज ही चलता और मेरे ख्याल से वो बेस्ट था, क्योंकि वो बैटरी में भी बहुत ही अच्छा से कंज्यूम कम करता था और बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस भी देता था। नेक्स्ट अगर हम बात करें इस फ़ोन के व्यूइंग एंगल्स के बारे में, तो इस फ़ोन में आपको ज़रा भी कलर चेंज देखने को नहीं मिलता। अगर आप इसे जितना भी शिफ्ट कर लो या जितना भी टिल्ट कर लो तो इसमें आपको कलर चेंज बिल्कुल देखने में नहीं मिलता। मैंने इसे अच्छा खासा टाइम तक यूज़ किया और मेरा एक्सपीरियंस इसमें बहुत ही अच्छा रहा है। और इसी में आपको मिल जाता है वाइड वन एल वन का सपोर्ट, जिससे कि आप क्या कर सकते हो कि आप नेटफ्लिक्स और अमेजॉन प्राइम जैसे ऐप्स में फुल एच डी कंटेंट को एंजॉय कर सकते हो बड़ी आसानी से। आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली, आप बड़ी आसानी से टेन एटी पी कंटेंट को एंजॉय कर सकते हो इन ऐप्स में। नेक्स्ट अगर हम बात करें इस फ़ोन के सेंसर के बारे में, तो इस फ़ोन में आपको सारे सेंसर्स मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है आपको, तो सारे सेंसर आपको मिल जाएंगे इसी फ़ोन में।
तो चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं इस फ़ोन के कैमरास के बारे में। तो इस फ़ोन को मैंने ऑलमोस्ट टू इयर्स तक यूज़ किया और मेरे एक्सपीरियंस में इस फ़ोन का कैमरा बहुत ही बेहतर है। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि एक्सपोजर इसका ख़राब हो जाता है और कभी कभी मुझे लगता है कि अच्छे से लाइट को मेंटेन नहीं कर पाया। तो इसलिए मैंने हर फोटो को दो दो बार क्लिक किया। एक बार मैंने स्टॉक कैमरा से क्लिक किया, दूसरी बार मैंने जी के मोड से क्लिक किया, क्योंकि इसमें जी का मोड बहुत ही अच्छे से काम करता है। तो ये रहे स्टॉक कैमरा के सैंपल्स जो कि मैंने तीन चार फोटो क्लिक किया, आप देख सकते हो। तो थोड़ा क्या लगता है कि फेडेड लगता है, यानी कि कभी कभी व्हाइट वॉश लगता है। फिर इसके बाद मैंने जी से वही फोटोज़ को क्लिक किया, तो आप डिफरेंस देख सकते हो कि इसमें कितना कलर्स पॉप होकर आ रहे हैं और ये पिक्सल की तरह के फोटोज़ दे रहे हैं। और ये रहा जो मेरा फेवरेट फोटो जो कि मैंने जी से लिया था, मैंने इसे थोड़ा एडिट किया है, बट आप देख सकते हो कि जी जी से कितना अच्छा फोटो आता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें इस फोन के पोर्ट्रेट मोड की, तो आप यहाँ पे सैंपल देख सकते हो नॉर्मल मोड और पोर्ट्रेट मोड में इसका एडजस्टमेंट अच्छा खासा है, लेकिन आप इसे ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, कभी कभी ये गड़बड़ कर देता है। उसके बाद अगर हम बात करें इसके सेल्फी कैमरा की, तो मुझे लगता है कि इसका जो सेल्फी कैमरा उतना अच्छा नहीं है। मुझे लगा कि जी कैम का वाला मुझे बेहतर लगा, क्योंकि जी कैम में आपको अच्छे खासे नेचुरल कलर देखने को मिलते हैं। तो चलिए नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इस फ़ोन के वीडियो के बारे में। तो इस फ़ोन में आप टेन एटी थर्टी से लेकर फोर के सिक्सटी तक बड़ी आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हो। और मैंने इसे दो साल तक यूज़ किया और मेरे एक्सपीरियंस से मुझे लगता है कि जो फोर के से रिकॉर्डिंग है इसमें डिटेल ज़्यादा आपको मिलते हैं, कलर अच्छे मिलते हैं, लेकिन टेन एटी में आपको उतने अच्छे कलर्स नहीं मिलते और स्टेबिलिटी भी उतनी अच्छी नहीं मिलती है। और मैं वीडियो सैम्पल्स के बारे में ज़्यादा बोलूँगा नहीं, आप इसे देख के जज कर सकते हो सैम्पल्स को देख के। और अगर हम बात करें इसके स्लो मोशन की, तो यहाँ पे आप देख सकते हो पानी को कितने अच्छे से स्लो कर दिया है, जो कि बहुत ही डिफिकल्ट होता है, और इसके स्लो मोशन बहुत ही अच्छे से काम करता है अगर इसे अच्छा लाइट मिलता है तो। और पानी से याद आया कि ये फ़ोन वाटर रेजिस्टेंट भी है, तो आप इसे बड़े आसानी से बारिश में लेके जा सकते हो। बट ये पूरी तरह से वाटरप्रूफ नहीं है, ये जस्ट वाटर रेजिस्टेंट है, तो आप इसे पानी में पूरी तरह से सबमर्ज नहीं कर सकते। लेकिन फिर भी मेरे हाथों से ये फ़ोन दो तीन बार पानी में गिर चुका है, जिसके बाद भी ये फ़ोन बड़ी आसानी से अच्छे से सर्वाइव कर चुका है और अच्छे से काम भी करता था। तो आप इसे पानी में सबमर्ज ना करें, लेकिन ये वाटर रेजिस्टेंट है तो आप इसे बारिश में लेके जा सकते हो। तो चलिए नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इस फ़ोन के गेमिंग परफॉर्मेंस के बारे में। तो जब ये फ़ोन लॉन्च हुआ था ट्वेंटी एटीन में, तब पबजी का जो क्रेज था वो एकदम पीक पॉइंट में था और सभी ने इन्हीं फ़ोन को लिया था गेम खेलने के लिए। और मेरे ख्याल से इसका जो गेमिंग परफॉर्मेंस है बहुत ही अच्छा खासा है। इसे बहुत ही स्मूथ वाले सेटिंग में भी खेल सकते हो, एक्सट्रीम सेटिंग में भी आप बड़े आसानी से इसे खेल सकते हो। लेकिन इसका जो ऑडियो है, जैसे कि आप हमें देख सकते हो, ये ऑडियो जब खेलते हो तो कवर हो जाता है, जिससे कि आपको अच्छे से ऑडियो नहीं आता। ईयरफोन लगाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन आप जब इसे नॉर्मली खेलते हो तो आपका ऑडियो जो है वो ब्लॉक हो जाता है आपके हाथों से। नेक्स्ट अगर हम बात करें इस फोन के जो टेम्परेचर इंक्रीज होता है, जो कि खेलते वक्त होता है, बहुत ही ज़्यादा होता है। यानी कि आप अगर आप एक गेम खेल के उठते हो गर्मी के दिनों में, तो ये फ़ोन बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जाता है, उसके बाद ये लैग करना स्टार्ट कर देता है। तो बट पता नहीं क्यों मुझे ये लगता है कि जब मैं पहले खेलता था तो पबजी उतना ये टेम्परेचर राइज नहीं होता था इस फ़ोन में, लेकिन अभी ये बहुत ज़्यादा टेम्परेचर को इंक्रीज़ कर देता है, जिससे कि मुझे दिक्कत होती है और ये फ़ोन हैंग करना स्टार्ट कर देता है। शायद ये भी हो सकता है कि ये फ़ोन जो लॉन्च हुआ था पबजी उतना बड़ा गेम नहीं था, ये भी बहुत छोटा गेम था, ऐप का साइज भी बहुत छोटा था। लेकिन अब क्या होता है कि ऐप की रिक्वायरमेंट बढ़ चुकी है, ऐप का साइज भी बड़ा हो चुका है और गेम भी बड़ा हो चुका है, तो इसलिए मे भी आपको सिस्टम में ज़्यादा प्रेशर मिलता है, इसीलिए वो ज़्यादा गर्म हो सकता है।
नेक्स्ट आपको मिल जाता है इस फ़ोन में थर्टी थ्री हंड्रेड एम एच की बैटरी, जो कि अभी के कंपेरिजन में बहुत ही कम लगती है, जो कि फुल चार्ज हो जाती है वन आवर ट्वेंटी मिनट्स के आसपास में ये फुल चार्ज हो जाती है। और ये एंड्रॉइड फ़ोन के मुकाबले अभी के कंपेरिजन में बहुत ही ज़्यादा कम है। लेकिन उस टाइम पे जब ये लॉन्च हुआ था तो इसमें सबसे ज़्यादा फास्ट चार्जिंग वाला सिस्टम आया था, जो कि था डैश चार्जिंग, जो कि बहुत ही पॉपुलर हुआ था। लेकिन अभी के कंपेरिजन में बहुत ही ज़्यादा आउटडेटेड हो चुका है। तो मुझे लगता है कि अभी कंपेरिजन में ये स्टैंड नहीं करता अगर हम बात करें इसके बैटरी बैकअप के मामले में, क्योंकि मुझे लगता है कि पहले ये बैटरी बैकअप बहुत अच्छा रहता था, लेकिन अभी ये डिग्रेड हो चुका है। But I still love this phone, क्योंकि इतने सालों बाद भी ये बहुत अच्छे से एज किया, यानी कि जो इसका एंड्रॉइड सिस्टम है बहुत ही अच्छे से उन्होंने अपग्रेड भी दिया। क्योंकि जब ये फ़ोन लॉन्च हुआ था तो मुझे इस फ़ोन में मिला था शायद एंड्रॉइड नाइन पाई मिला था, जो कि अभी हो चुका है एंड्रॉइड इलेवन मुझे मिल चुका है, जो कि अच्छा खासा तीन मेजर अपडेट मुझे मिल चुके हैं, जो कि अच्छा है। और जो इसकी फ़ोन की स्टेबिलिटी है वो भी बहुत ही अच्छी है, इसके डिस्प्ले बहुत ही अच्छे हैं, मूवी देखने में बड़ा ही मज़ा आता है, नेटफ्लिक्स देखने में भी बहुत ही अच्छा होता है। तो मुझे लगता है इन सब के मामले में ये फ़ोन बहुत ही अच्छा है। बस एक बात यह है कि इसमें जो बैटरी है वो थोड़ी डिग्रेड हो चुकी है, बाकी सब इस फ़ोन में बहुत ही अच्छा है। तो ये रहा मेरा daily driver oneplus 6 का review and I hope team techwiser love this video. तो आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो please do like this video, share this video and also press the bell icon for more tech related videos. Thank you.